हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical D k पर। मैं हूं Dinesh सर, आप देख रहे हैं technical D K YouTube channel. तो दोस्तों मैं आज आपको Gmail के एक बहुत ही shandar feature के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों यदि आप इस feature का यूज़ करके किसी को मेल करते हैं तो उस मेल को रिसीव करने वाला ना तो इस मेल का प्रिंट आउट निकाल सकता है, यानी उस मेल को प्रिंट नहीं कर सकता, और ना ही उस मेल को फॉरवर्ड कर सकते हैं किसी को। और दोस्तों यदि आप उसमें एक्सपायरी डेट भी सेट करते हैं तो वो अपने आप ही उस डेट को डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए इस धमाकेदार feature के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों मैं आपको Gmail का ये feature प्रैक्टिकल रूप में समझा देता हूँ, जिससे कि आपको अच्छे से बहुत ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो दोस्तों चलिए मैं Gmail को ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दो Gmail लिखकर और सेंड करके बताऊँगा। दोस्तों यहाँ पर मैं एक पहला Gmail तो ऐसा लिखूंगा जिसमें कि उस ट्रिक का यूज़ नहीं होगा, और दूसरे Gmail में मैं ट्रिक का यूज़ करके बताऊंगा। दोस्तों तो मैं Gmail को लिखने के लिए यहाँ पर एडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अब दोस्तों ऊपर में आपकी आईडी आएगी, आप यहाँ से इस पर क्लिक करके अपनी आईडी को चेंज भी कर सकते हैं, किस आईडी से आप इस मेल को भेजना चाहते हैं। और यहाँ पर टू है, यानी इस पर मतलब आप किसको भेजना चाहते हैं। दोस्तों मैं अपनी सेकंड आईडी लिख देता हूँ। दोस्तों इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। दोस्तों आप किस विषय के बारे में मेल लिखना चाहते हैं वो लिख देना, जैसे कि मैं यहाँ पर ट्राई लिख देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर कंपोज ईमेल, यानी आप ईमेल क्या लिखना चाहते हैं, किसके बारे में ईमेल लिखना चाहते हैं। दोस्तों जैसे कि मैं लिख देता हूँ हाउ आर यू. दोस्तों आप देखते हैं यहाँ पर मैंने हाउ आर यू लिख दिया है। अब दोस्तों इसे मैं सेंड कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखते हैं दोस्तों कि ये मेल है वो भेजा जा चुका है। अब मैं सेकंड मेल भी भेज देता हूँ इस ट्रिक को यूज़ करके। तो दोस्तों वापस एडिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर वापस वही Gmail आईडी में डाल देता हूँ और अब यहाँ पर लिख देता हूँ डेमो और यहाँ पर लिख देता हूँ हाई। अब दोस्तों यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेकंड ऑप्शन है कॉन्फिडेंशियल मोड, आपको इस पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर ये अलाउ का ऑप्शन है, यहाँ पर ये अलाउ हो जाएगा।
और नहीं हो तो आप इसे अलाउ कर देना। और यहाँ पर लिखा है सेट एक्सपायरेशन, यानी आपको एक्सपायरी डेट सेट करनी है तो यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप एक दिन, एक वीक और एक मंथ, तीन मंथ्स या फिर पाँच साल भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं एक दिन लिख देता हूँ। अब यहाँ पर है स्टैंडर्ड, तो आपको यहाँ स्टैंडर्ड ही रहने देना है। आप चाहते हैं कि इसमें इसमें कोड डालें तो आप पासकोड भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। अब यहाँ पर ऊपर में सेव का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आ भी चुका है कंटेंट एक्सपायर्स दिसंबर छब्बीस दो हज़ार बीस और आज पच्चीस दिसंबर है, आपको पता ही होगा। दोस्तों यहाँ से वापस एडिट पर क्लिक करके आप एडिट भी कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर ये कॉन्फिडेंशियल मोड है वो यहाँ पर लागू हो चुका है। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर सेंड के ऑप्शन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। दोस्तों आप देखते हैं कि यहाँ से वो सेंड हो चुका है। तो मैं अपनी सेकंड आईडी को लॉगिन करके बता देता हूँ। दोस्तों मैंने अपनी सेकंड आईडी लॉगिन कर ली है। अब मैं इसे रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार। आप देख सकते हैं दोस्तों दोनों मैसेज हैं वो यहाँ पर आ चुके हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैं फर्स्ट मैसेज पर क्लिक करता हूँ, अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर वो मैसेज आ चुका है। और यहाँ पर जैसे कि थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर फॉरवर्ड का भी ऑप्शन है, यहाँ से सीधा फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। और प्रिंट का ऑप्शन है, यहाँ से फॉरवर्ड पर क्लिक करेंगे तो हम वो मैसेज वापस आ जाएगा। और जैसे ही प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो हम इस तरीके से इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखते हैं कि हाउ आर यू वो मैसेज है वो टाइप हो चुका है पूरा का पूरा। और इस तरीके से हम प्रिंट भी कर सकते हैं इस मैसेज को। लेकिन दोस्तों अब मैं सेकंड मैसेज है वो मेल है उसे ओपन करके दिखा देता हूँ। अब दोस्तों हम देखते हैं कि यहाँ पर कंटेंट एक्सपायर्स 26 दिसंबर 2020, यानी ये कल एक्सपायर हो जाएगा, यहाँ से डिलीट हो जाएगा। और दोस्तों जैसे ही थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर कोई भी फॉरवर्ड का ऑप्शन नहीं है दोस्तों। और मैं यहाँ पर इस थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ तो भी यहाँ पर कोई भी फॉरवर्ड का ऑप्शन नहीं है। और यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन है, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ दोस्तों यहाँ आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है कि this message can not be printed, यानी ये मैसेज प्रिंट नहीं हुआ है। दोस्तों आप देखते हैं कि आप जो भी मेल करोगे वो प्रिंट भी नहीं होगा और ना ही फॉरवर्ड होगा, और एक्सपायरी डेट के हिसाब से वो एक्सपायर भी हो जाएगा। दोस्तों आप इस तरीके से इस feature का आसानी से यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आपको ये feature कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर देना इस feature के लिए। तो दोस्तों मैंने आज आपको Gmail के एक शानदार और बहुत ही बढ़िया feature के बारे में बताया। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। Thanks for watching.